तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि मेडिकल और Pharmacy software में आइटम्स की एंट्री हम कैसे करेंगे, यानी कि medicine एंट्री कैसे करते हैं। साथ ही साथ सेल एंट्री भी करेंगे ताकि हम एक सेल इनवॉइस बना सकें और उसको हम अपने कस्टमर्स को देते हैं, सेल इनवॉइस देते हैं और उसके अलग अलग फॉर्मेट्स होते हैं, फुल साइज़, हाफ साइज़ या थर्मल प्रिंटर के साइज़ में। हमने सारे इनवॉइस को कैटेगराइज किया हुआ है Software में और पहले से ही इंटीग्रेट किया हुआ है, तो सब कुछ आपके लिए आसान हो जाता है। वैसे तो आपको पता है कि मेडिकल और Pharmacy का आपका कैसा भी बिजनेस हो, आप मैन्युफैक्चरर हैं, डिस्ट्रीब्यूटर हैं, होलसेलर हैं या फिर रिटेलर हैं, आप इस Software से अपना stock, sale, purchase, expiry, breakage सब कुछ प्रॉपर वे में मेंटेन कर सकते हैं। इसलिए तो कहते हैं कि अगर आपका मेडिकल और Pharmacy का बिजनेस है, हमें कांटेक्ट कीजिए। हमारा सारा contact details and other details आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो काफ़ी छोटा होगा और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा, क्योंकि अगर आप कोई सा भी Software लेते हैं, फर्स्ट टाइम जब Software में medicine एंट्री करनी होती है, उसका एक सेल इनवॉइस बनाना रहता है, तो बहुत ही उत्सुकता रहता है और उसके बारे में हम जानना चाहते हैं। हालांकि हमने पहले इसके बारे में बताया हुआ है, लेकिन फिर से आपको एक ही वीडियो में medicine की एंट्री करना भी और सेल इनवॉइस बनाना दोनों आपको सिखाएंगे, प्रैक्टिकली बताएंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए फटाफट से हम इसमें लॉगिन करते हैं। हमारे सामने यूज़र आईडी और पासवर्ड आ गया। बड़ा ही सिंपल और बहुत ही ज़बरदस्त Software है, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक आती हैं। अब यहाँ पर आप अपना यूज़र पासवर्ड एंटर करेंगे, एक सिंगल क्लिक करेंगे और आपके Software का डैशबोर्ड इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब चूंकि हम बात कर रहे हैं कि हम medicine की एंट्री करेंगे, तो यहाँ पर जो राइट साइड में ऑप्शन आ रहा है प्रोडक्ट ऐड का, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और उसके नीचे हम सेल करेंगे तो अपने medicine को सेल कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए सब कुछ प्रैक्टिकली आपको बताते हैं, लेकिन उस आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे और करूंगा कि अगर अभी तक आपने डिजिट 24 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट यही है कि डिजिट 24 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, सो that कि ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलते रहे। वैसे आप हमारे प्रीवियस वीडियोस देखेंगे मज़ा आ जाएगा। देखिए जैसे पेरोल मैनेजमेंट, यानी कि अगर आपको अपने स्टाफ एम्प्लॉय का अटेंडेंस, पेमेंट, पे, सैलरी स्लिप सब कुछ मेंटेन कर सकते हैं। अपने बिजनेस को Accounting and Billing Software से कैसे बढ़ा सकते हैं, यानी कि मेडिकल और Pharmacy के अलावा किसी दूसरे टाइप का बिजनेस है, किसी भी टाइप का बिजनेस है, हम आपको कस्टमाइज Software देते हैं, तो वो आप कैसे मेंटेन करेंगे। ऑल रिकॉर्ड्स इन मेडिकल और Pharmacy Software, एक ही medicine के मल्टीपल बैच नंबर को Software में आसानी से एंट्री कर सकते हैं। कैसे करेंगे प्रैक्टिकली बताया हुआ है, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। आते हैं अब अपने Software पे। तो ये हम अपने Software पे आ गए। अब हम जानना होगा प्रोडक्ट ऐड में एक सिंगल क्लिक करेंगे, देखिए प्रोडक्ट ऐड आ गया। सबसे खास बात और सबसे अच्छी बात यह है कि medicine के जितने भी लिस्ट है ना, Software में ऑलरेडी दिया हुआ है। तो मुझे नहीं पता कि ए टी नाम से कौन सा medicine आता है, लेकिन मैंने ए टी लिख करके जैसे ही सर्च करा तो A T four hundred eighty tablet, A T cold, तो जो भी आपको medicine की एंट्री करनी है बस उस medicine का एक छोटा सा नाम टाइप कीजिए और उसका आपको डिटेल्स मिल जाएगा। तो जैसे मुझे A T walk zero point three M G tablet add करना है, बस एक सिंगल क्लिक किया, देखिए ये medicine हमारे सामने ऊपर में आ गया।
और आप देखिए कि दो मिनट के अंदर आपका medicine एंटर हो जाता है। बस आप देखते जाइए। हालांकि इसके बारे में हमने डिटेल में बताया। हमने एक कैटेगरी डिसाइड कर लिया, मैन्युफैक्चरर डिसाइड कर लिया और एक एच एस एन कोड हमें यहाँ पर देना होता है। यूजेस वगैरह देखिए सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक उठा लेता है, ठीक है। अब इसका परचेज रेट क्या है, मान लो कि इसका परचेज रेट आपका फिफ्टी रुपीज़ है। रीऑर्डर पॉइंट आपको कितने पे रीऑर्डर करना है, तो मैंने टेन लिखा है। आपका मेन यूनिट क्या है, स्ट्रिप, ऑल्टरनेट यूनिट क्या है, यहाँ पर भी स्ट्रिप दे सकते हैं। और अगर आप खुले में भी दो चार tablet बेचते हैं तो स्ट्रिप की जगह पर यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, टैब लिख सकते हैं। और टैब में कन्वर्जन वैल्यू कितना हो जाएगा कि एक स्ट्रिप में दस tablet आता है, तो हम यहाँ दस लिखेंगे, ये समझ लीजिएगा। सेल्स जनरली हम लोग इंक्लूसिव रखते हैं ताकि हमने जो सेल रेट एक बार डिफाइन कर दिया, अब सॉफ्टवेयर उसको ऑटोमेटिक कैलकुलेट करेगा, हमें कुछ करने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए सेल टैक्स टाइप को इंक्लूसिव रखना चाहिए। परचेज टैक्स टाइप को एक्सक्लूसिव रख सकते हैं। यहाँ पर हमें शेड्यूल ऑफ ड्रग्स को अदर कर देते हैं। अगर किसी शेड्यूल ऑफ ड्रग्स में आता है तो हम यहाँ पे उसे डिसाइड कर लेंगे, जैसे कि H, H one, X G, O T C, narcotics, बहुत सारे ऑप्शन हैं। फिलहाल हम अभी अदर करते हैं। जी एस टी का ऑप्शन है बारह, अठारह, अट्ठाईस जो भी है, बारह है तो हम बारह रहने देते हैं। और कुछ लोगों को जीरो परसेंट पे काम करना है तो जीरो पे भी वो कर सकते हैं, यानी कि नॉन जी एस टी पे। एनीवे ये आपकी मर्जी, आप कैसे काम करेंगे। क्वांटिटी जो है वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। तो जैसे मान लो कि आपकी क्वांटिटी है हंड्रेड, हंड्रेड स्ट्रिप्स है आपके पास, एम आर पी है इसका वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ और आपका सेल रेट है वन हंड्रेड टेन रुपीज़। तो ये चीज़ को आप समझिएगा, जो एम आर पी है वो वन ट्वेंटी हमने दिया है जो कि medicine पे लिखा रहता है, लेकिन वन हंड्रेड टेन हमने सेल रेट दिया, यानी कि एक सौ दस रुपये में ही टैक्स ऑटोमेटिक कैलकुलेट होकर के आएगा। और यहाँ पर हमें बैच नंबर डाल देना है, जो भी medicine का बैच नंबर है। मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक्सपायरी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक्सपायरी तो आपको डालना ही पड़ेगा। तो जो भी एक्सपायरी है वो आप यहाँ पर इस तरीके से मेंशन कर दीजिए। बहुत इंटरेस्टिंग सॉफ्टवेयर है, बहुत आपको लाइक हेल्पफुल लगेगा और आपको आ, इसको काम करने में भी मज़ा आएगा क्योंकि बहुत ईजी सॉफ्टवेयर है। तो चलिए हमने इसका एक्सपायरी डाल दिया, इसको ऐड कर सकते हैं। एक सेकेंड, मैंने देखिए यहाँ पर ना एक्सपायरी डेट को 2018 कर दिया, तो इसलिए ऐसा हो रहा है। तो इसको 2018 नहीं करना है, ये अभी 2024 चल रहा है, तो जाहिर सी बात है कि 2024 के बाद ही होगा। तो वो भी आपको ना सॉफ्टवेयर मेंटेन करके बता दे। देखिए ये हमने एक यहाँ पे ना बैच नंबर ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे ऑनलाइन इमेज लाइब्रेरी का भी ऑप्शन। अब ऑनलाइन इमेज लाइब्रेरी का बेनिफिट क्या होता है ना कि आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपके पास ना एक इमेज आ जाएगा medicine का ऑटोमेटिक। ये देखिए ये आ गया। अब इसको हम सेव कर लेते हैं, ये सेव हो गया। यहाँ पे देखिए सेव्ड का मैसेज भी आ चुका है। इतना आसान है सॉफ्टवेयर में एंट्री करना। अब इसको ओके कीजिए, इसको क्लोज कर लेंगे, ये medicine ऐड हो गया। अब इस medicine को देखना है कि भाई जो हमने लिस्ट बनाया वो कहाँ दिखेगा। प्रोडक्ट ऐड में जाइए, नीचे में एक ऑप्शन आता है गेट डेटा का, बस इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। तो यहाँ पर देखिए अभी जो हमने ऐड किया ये medicine दिख गया हमें। अब इसमें अगर आपको कुछ अपडेट करना है, डिलीट करना है, आप यहाँ से कर सकते हो। कोई नया ऐड करना है आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कुछ नया ऐड करना है तो वो नया यहाँ से ऐड करेंगे।
गेट डेटा पे जाएंगे, वही medicine को हम दोबारा से इस तरीके से ओपन कर सकते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से आ जाता है। अब आपको कोई नया इसमें बैच नंबर वगैरह मेंटेन करना है तो वो भी आप मेंटेन कर सकते हैं। एनीवे, अब हम आते हैं अपने टॉपिक पे कि लाइक अब अगर इसका हमें सेल मेंटेन करना है तो कैसे करेंगे। प्रोडक्ट ऐड करना तो आ गया, सेल करना भी देखिए कितना आसान है। बस सेल बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही सेल बटन पे आ जाएंगे आपके सामने ये विंडो ओपन होकर के आ जाती है। सबसे पहले आपको F8 button पे दबाना। F8 button पे जैसे ही दबाएंगे तो आपके पास दो ऑप्शन आता है कि आपको कैश में सेल करना है या फिर आपको डायरेक्टली कस्टमर को सेल करना है। तो अगर आपको कोई नया कस्टमर ऐड करना है तो ऐड कस्टमर पे क्लिक करेंगे। कस्टमर का नेम, एड्रेस, सिटी, ये सारी चीज़ें डाल सकते हैं। और अगर आपको कस्टमर को पहले से एडेड है तो आपको बस उस कस्टमर का नाम लिखना है। जैसे कि अंकित हमने लिखा तो ये देखिए ये नाम ऑटोमेटिक आ गया। तो अब जो कस्टमर का नाम आ रहा है इस पर अगर आप डबल क्लिक करेंगे तो आपका वो कस्टमर वहाँ पर सेव हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि सॉफ्टवेयर में एक बार कस्टमर का नाम एंटर कर दिया तो आपको दोबारा एंटर नहीं करना पड़ेगा। दूसरा ऑप्शन है कि आप बिना कस्टमर के नाम के एंट्री करना चाहते हैं, बस कैश में सेल करना चाहते हैं, तो कोई भी कैश का आप बिल उठा लीजिए और आप उसको सेल कर सकते हैं। तो दोनों ऑप्शन है, नया कस्टमर आप ऐड भी कर सकते हो। तो चलिए हमने फिलहाल जो ऐड किया अंकित शर्मा, उसको हमने ले लिया। अब इस पर आप जैसे ही ले लेंगे ना, इसके पास इसका सारा डिटेल यहाँ पर आ जाता है। और यहाँ पर एक प्रोडक्ट इन्फो का टैब है कि अगर कोई medicine आपको नहीं मिल रहा है, आप यहाँ पर उस medicine का नाम लिखिए, एंटर बटन दबाइए और देखिए ये medicine, जैसा मैं आपको बता रहा हूँ कि सारे medicine का डेटाबेस ऑलरेडी सॉफ्टवेयर में दिया हुआ है, तो आपको ना कुछ करना नहीं पड़ेगा। आप बस एंटर एंटर दबाएंगे, देखिए सारे medicine के नेम आपको ऐसे शो होते रहे। और चूंकि हमने जो medicine ऐड किया था उसी को सेल करना है, तो हम यहाँ पे सर्च बाय प्रोडक्ट पे जाएंगे, एटी लिखेंगे और एंटर बटन प्रेस करेंगे। तो देखिए ये जो हमने medicine एंटर किया था इसका डिटेल आ गया। अब इसके अलग-अलग बैचेज होंगे तो अलग-अलग बैचेज दिखेंगे और आपको जिस बैच में भी सेल करना है बस एक सिंगल क्लिक कीजिए, आपके सामने आ गया। और आपका कर्सर ना डायरेक्ट क्वांटिटी पे आ जाता है। तो अगर आपकी क्वांटिटी एक है तो एक लिखेंगे। तो जैसे मान लीजिए कि हमारी क्वांटिटी है थ्री, तो हमने यहाँ पे थ्री लिखा, उसके बाद हम इसको ऐड कर देंगे। तो देखिए ये ऐड हो गया, तीन क्वांटिटी का स्ट्रिप यहाँ पर ऐड हो चुका। अब मान लो कि आपको यही medicine tablet के फॉर्म में बेचना है, मतलब कि मैं इसलिए कहता हूँ ना कि सॉफ्टवेयर अपने आप में बहुत खूबसूरत है। सॉफ्टवेयर इसलिए बढ़िया ना, इसमें ए आई बेस्ड टेक्नोलॉजी लगा हुआ है, medicine के सारे लिस्ट, medicine का पूरा डेटाबेस सॉफ्टवेयर में ऑटोमेटिक आता है। तो ये सब खास बात है सॉफ्टवेयर की, जो कि आप इसमें मेंटेन कर सकते हैं। एनीवे, हम उसी medicine को दोबारा लेंगे, एंटर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर देखिए ये क्वांटिटी वन आ रहा है तो हम इसको फाइव कर देते हैं और हम इसे स्ट्रिप में नहीं, हम इसे tablet के फॉर्म में बेचना चाहते हैं। तो देखिए मैं यहाँ से tablet सेलेक्ट कर लूँगा और उसके बाद ना जो आ, इसका सेल रेट है स्ट्रिप का, वो टैब में ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर चेंज कर देगा। अभी देखो आप, ये इसने ना चेंज कर दिया। अब इसका जो क्वांटिटी है, अब यह देखिए थ्री हमने स्ट्रिप लिया था, पांच tablet खुले में लिए थे, तो इसलिए देखिए इसने ना पाँच यहाँ पर ऐड कर दिया और उसके अकॉर्डिंग आपका जो टोटल बिल बना है वो तीन सौ चौरासी रुपये अंठानवे पैसे का।
तो आप वो बिल आपको यहाँ पर ऐसे लिख देना है। तो जो अमाउंट आपने रिसीव किया वो अमाउंट आप यहाँ मेंशन करेंगे। सेव F2 पे क्लिक करेंगे, एक सेकंड के अंदर आपका बिल बन जाएगा। इनवॉइस, इनवॉइस का ना हमने बहुत सारा फॉर्मेट दिया, बहुत इंटरेस्टिंग है। आप नीचे में यहाँ पर ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे ना इनवॉइस को हमने फुल साइज, हाफ साइज और थर्मल प्रिंटर, तो हमने तीनों ऑप्शन को ना Software में इंटीग्रेट कर दिया। आप ध्यान दीजिएगा, आप अगर कहीं अदर जगह से Software लेते हैं तो आपको ना ये ऑप्शन इस तरीके से नहीं मिलता, लेकिन हमने ना इन चीज़ों को इंटीग्रेट करके रखा है ताकि आप स्मार्टली काम कर सकें। तो चलो मैं फिलहाल ए फोर पे रहने देता हूँ, सेव एफ ट्वेल्व पे, एफ टू पे क्लिक करूँगा और देखिए एक सेकंड के अंदर हमारा इनवॉइस रेडी है और इनवॉइस आपके सामने है। देख ही सकते हैं कि एक सेकंड के अंदर आपके सामने इनवॉइस ओपन हो गया है। अब इस इनवॉइस में आपका name, address, email ID, contact number, customer का name, address, GST number, D L number, invoice number, date, किस डॉक्टर के रेफरेंस से आया है, प्रोडक्ट का नेम, उसका क्वांटिटी। और ये देखिए यहाँ पर ना एक बहुत अच्छी चीज़ है, ये देखिए 3.50 है, मतलब कि 3.50 स्ट्रिप हो गया, साढ़े तीन, तीन स्ट्रिप और पाँच टैबलेट्स। और ना यहाँ पर ना आपको एक छोटा सा tablet के फॉर्म में भी बता रहा है कि टोटल अगर आप देखोगे तो पैंतीस tablet हो गए, क्योंकि एक स्ट्रिप में दस tablet आते हैं। तो ये ना थोड़ी थोड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि कस्टमर अपना इनवॉइस देखेगा ना तो उसको मज़ा आ जाएगा, उसको लगेगा कि कितने डिटेल में। फिर उसके बाद जीएसटी वगैरह ये सारी चीज़ें तो जो एज it is रहती हैं वो प्रॉपर वे में आएगा। उसके बाद आपको सारा बहुत ही बेहतर ऑप्शन मिल जाएगा, आप उसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं, कस्टमर को WhatsApp कर सकते हैं, एसएमएस कर सकते हैं और प्रिंट तो आप निकाल ही सकते हैं। तो इस तरीके के इनवॉइस फॉर्मेट्स हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस मेडिकल और Pharmacy Software में प्रोडक्ट्स की एंट्री कर सकते हैं, सेल एंट्री कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, क्योंकि ये सबसे आसान Software है। और सबसे अच्छी और ख़ास बात क्या है कि इस Software में एआई बेस्ड सिस्टम लगा हुआ है, तो जितने भी medicine आते हैं उस medicine के लिस्ट Software में ऑटोमेटिक दिया हुआ है, तो आपको काम करने में मज़ा आएगा। तो फिलहाल आपसे यही कहेंगे कि अगर आपका मेडिकल और Pharmacy का बिजनेस है, किसी भी टाइप का बिजनेस है, आप डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर कुछ भी हैं, हमें कांटेक्ट कीजिए। हमारा सारा contact details and other details आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए सलाम, दुआ, प्रणाम, सत श्री अकाल। कीप वॉचिंग, कीप स्माइलिंग, अपना और अपने साथ सबका ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।